जी हाँ, नमस्कार, मैं हूं सुरभि सिंह। स्वागत है आपका हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। जी हाँ, आज satrugan sinha और पूनम सिन्हा अपनी एनिवर्सरी मना रहे हैं। जी हाँ, आज 41 साल हो गए हैं इन दोनों की शादी को। 9 जुलाई 1980 में इनकी शादी हुई थी। जी हाँ, इन दोनों की लव स्टोरी जितनी खास रही। जी हाँ, उस समय आपको बता दें कि satrugan sinha रीना रॉय को डेट कर रहे थे। जी हाँ, रीना रॉय को धोखा देकर उन्होंने पूनम सिन्हा से शादी की थी। जी हाँ, आपको बता दें कि जब रीना रॉय बाहर गई थी शूटिंग के लिए, उस वक्त उन्हें बिना बताए satrugan sinha ने पूनम सिन्हा से शादी कर ली थी। जब रीना रॉय को इस बात की खबर पता चली तो वो भागती हुई वापस आई थी, लेकिन कुछ भी हासिल नहीं हो पाया। शादी के बाद भी रीना रॉय और satrugan sinha का संबंध रहा। जी हाँ, इसके बारे में उनकी पत्नी पूनम सिन्हा को भी सब कुछ पता था। इसके बारे में पूनम सिन्हा ने अपने इंटरव्यू में खुलासा भी किया और उन्होंने साफ साफ ये बात कही थी कि उन्हें satrugan sinha और रीना रॉय के अफेयर के बारे में सब कुछ पता था। जी हाँ, तो आज हम आपको ये बताएंगे कि आखिर क्यों रीना रॉय को धोखा देकर उन्होंने पूनम सिन्हा से शादी की और पूनम सिन्हा से शादी करने के बाद कैसे रीना रॉय से वो अलग हुए, इन सब चीज़ों के बारे में खुलासा करेंगे, लेकिन यहाँ नहीं, आगे इस रिपोर्ट में।
satrugan sinha और पूनम सिन्हा की शादी की 41वीं सालगिरह है आज। जी हाँ, कपल ने 9 जुलाई 1980 को शादी की थी। कपल सालों से एक दूसरे का साथ निभा रहा है, लेकिन satrugan sinha अपने प्रोफेशनल के साथ पर्सनल लाइफ को लेकर भी बहुत चर्चा में रहे हैं। पूनम चांदीरमानी से उनकी शादी हो या फिर एक्ट्रेस रीना रॉय से अफेयर, दोनों ही मामलों की वजह से satrugan sinha काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में रहे। वैसे रीना रॉय से satrugan sinha का अफेयर करीब 7 सालों तक चला और ये बात उनकी पत्नी पूनम को भी पता चल गई थी, क्योंकि शादी के बाद भी वे रीना को चाहते थे। जी हाँ, 1980 में satrugan sinha ने एक्ट्रेस पूनम चंद्रामानी से शादी की थी। जी हाँ, ये वो दौर था जब शत्रुघ्न का नाम रीना रॉय से जोड़ा जा रहा था। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा था कि रीना से उनका रिश्ता 7 सालों तक चला। दिलचस्प बात ये थी कि एक अन्य इंटरव्यू में शत्रुघ्न की पत्नी पूनम ने इस बात का खुलासा किया था कि वे अपने पति और रीना के अफेयर के बारे में सब कुछ जानती थी। बता दें कि satrugan sinha ने रीना रॉय को धोखे में रखा और पूनम से शादी कर ली थी। बता दें कि एक बार रीना किसी काम के सिलसिले में लंदन गई हुई थी, तभी शत्रुघ्न ने पूनम से शादी कर ली। ये खबर सुनकर रीना चौंक गई थी, तुरंत लंदन से वापस आ गई। उन्होंने satrugan sinha को धमकी दी थी कि अगर उन्होंने उनसे शादी नहीं की तो वो किसी और से शादी कर लेंगी और ऐसा ही हुआ। satrugan sinha की किताब एनीथिंग बट खामोश में रीना रॉय और उनके रिलेशनशिप को लेकर बहुत कुछ लिखा गया है। किताब के लेखक भारती एस प्रधान ने वो वाकया भी बताया जब satrugan sinha रीना रॉय की शादी की बात सुनकर बच्चों की तरह फूट फूट कर रोए थे। एक मैगजीन को दिए इंटरव्यू में शत्रुघ्न ने अपने और रीना के रिश्ते की बात कबूलते हुए कहा था कि रीना के साथ मेरा रिश्ता पर्सनल रहा। लोग कहते हैं कि शादी के बाद मेरी फीलिंग रीना के लिए बदल गई, लेकिन मेरी माने तो ये बढ़ गई थी। मैं भाग्यशाली हूँ कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी के 7 साल मुझे दिए। एक इंटरव्यू में satrugan sinha की पत्नी पूनम ने कहा था कि जब मुझे दोनों के अफेयर का पता चला तो मैं इनके रास्ते से हट गई थी, लेकिन शत्रु ऐसी लड़की से शादी नहीं करना चाहते थे जिस पर वे विश्वास नहीं करते थे। मैं ये बात जानती थी कि शादी के बाद भी उनका अफेयर चला। पूनम अखबारों में रीना और शत्रुघ्न के अफेयर की खबरें पढ़कर बहुत दुखी होती थी। उन्होंने शत्रुघ्न को बहुत समझाया। शत्रुघ्न के सामने मुश्किल ये थी कि वो प्यार को चुने या शादी को। दोनों के घर वालों ने मिलकर शत्रुघ्न को समझाया, तब जाकर रीना को छोड़ उन्होंने पूनम को चुना और रीना को इग्नोर करने लगे। हालांकि जब रीना रॉय ने क्रिकेटर मोहसिन खान से शादी कर ली तो satrugan sinha उनसे पूरी तरह से दूर हो गए और अपनी फैमिली पर ध्यान देने लगे। शादी के बाद शत्रुघ्न के 2 बेटे लव और कुश और एक बेटी सोनाक्षी हुई। जी हाँ, satrugan sinha फिल्मी दुनिया का एक ऐसा नाम है जिसे दर्शकों ने खलनायक और नायक दोनों भूमिकाओं में पसंद किया है। साथ ही उन्हें बॉलीवुड के शॉर्ट फिल्म की उपाधि से भी नवाजा गया। जी हाँ, 9 दिसंबर 1945 को पटना के कदम कुआं में जन्मे satrugan sinha फिल्मों के साथ साथ राजनीति में भी एक सफल पारी उन्होंने खेली है। अपने बेबाक बयानों के लिए मशहूर अभिनेता satrugan sinha और एक्ट्रेस पूनम सिन्हा 9 जुलाई को अपना मैरिज एनिवर्सरी मनाते हैं। जी हाँ, दोनों ने 1980 में शादी की थी। पूनम सिन्हा और satrugan sinha की पहली मुलाकात पटना में मुंबई जाते हुए ट्रेन में हुई थी। जी हाँ, पहली मुलाकात में satrugan sinha को पूनम भाग गई, लेकिन उस वक्त वो रीना रॉय को डेट कर रहे थे। satrugan sinha ने पूर्व मिस यंग इंडिया poonam sinha के साथ शादी रचाई। शत्रुघ्न ने पूनम को चलती हुई ट्रेन में फिल्म पाकीज़ा के डायलॉग अपने पाँव ज़मीन पर मत रखिएगा को कागज़ पर लिखकर प्रपोज किया था। जी हाँ, शत्रुघ्न मुंबई को पहला ब्रेक देवानंद ने दिया था। जी हाँ, आपको बता दें कि शत्रु देवानंद की फिल्म प्रेम पुजारी में एक पाकिस्तानी मिलिट्री अफसर का किरदार निभाकर अपने एक्टिंग करियर की उन्होंने शुरुआत की थी। इसके बाद 1998 में मोहन सहगल की फिल्म साजन में एक पुलिस इंस्पेक्टर का छोटा सा रोल किया था। शत्रुघ्न का फिल्मी करियर चल पड़ा था। शत्रु फिल्म मेरे अपने में छेनू का किरदार निभाकर काफ़ी फेमस हो गए थे। फिल्मों में काम के दौरान ही एक बार उनकी मुलाकात पूर्व मिस इंडिया पूनम चंदीरमानी से हुई। पूनम भी एक्टिंग के करियर बनाना चाहती थी। वो चांद फिल्मों में नजर आई थी। शत्रु उन्हें देखते ही दिल ले बैठे। जी हाँ, धीरे धीरे मुलाकातों का सिलसिला बढ़ा। एक बार पूनम और satrugan sinha कहीं घूमने जा रहे थे, तभी चलती ट्रेन में उन्होंने एक पेपर पर फिल्म पाकीज़ा का फेमस डायलॉग लिखकर उन्हें प्रपोज़ किया। इसके बाद वो घुटनों पर बैठे और ये खत देकर पूनम को प्रपोज़ कर दिया। जी हाँ, लेटर पढ़कर पूनम मुस्कुरा दी और हाँ बोल दिया। जी हाँ, शत्रु ने अपने बड़े भाई राम से पूनम से शादी करने की इच्छा जाहिर की। राम सिन्हा अपने छोटे भाई का प्रस्ताव लेकर पूनम की मां से मिलने उनके घर गए। राम की बात सुनते ही पूनम की मां भड़क गई। उन्होंने कहा कि मेरी बेटी दूध जैसी गोरी है और कहाँ वो लड़का, वो भी चोर जैसा एक्टिंग करता है और मेरी बेटी से कैसे शादी करेगा। उस दिन तो राम सिन्हा घर आ गए, लेकिन बाद में इन दोनों ने अपनी तरह से बात की और फिर उनकी शादी हो गई। कहते हैं जब शत्रुघ्न की पूनम से शादी हुई तो उनका अफेयर रीना रॉय से भी चल रहा था। एक इंटरव्यू में शत्रुघ्न ने ये बात मानी थी कि शादी के बाद भी उनके रीना से संबंध थे। वहीं पूनम ने भी कहा था कि वो अपने पति और रीना के अफेयर के बारे में सब कुछ जानती थी। इसके चलते दोनों में भी टकराव हुआ, लेकिन आखिरकार सब ठीक हो गया। शादी के बाद satrugan sinha के 2 बेटे और एक बेटी हुई। जी हाँ, तो आज आपको बता दें कि satrugan sinha अपनी मैरिज एनिवर्सरी मना रहे हैं।
तो आपने देखी अभी ये रिपोर्ट, आपने जाना रीना रॉय और satrugan sinha के रिलेशन के बारे में, आपने जाना कि कैसे पूनम सिन्हा से satrugan sinha की शादी हुई। जी हाँ, शादी के बाद किन परिस्थिति में उन्होंने रीना रॉय से अपना संबंध तोड़ा। जी हाँ, इन सब चीज़ों के बारे में आपने जाना तो अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जुड़े रहिए हमारे साथ, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।